Hello everyone, welcome और welcome back to my channel Shalu beauty and fashion. मैं यहाँ पे ब्यूटी रेमेडीज और फैशन रिलेटेड कंटेंट अपलोड करती हूँ every Monday, Wednesday and Friday. तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को विजिट करिए और अगर आपको मेरी कंटेंट, मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ आइडिया शेयर करूंगी कि आप प्रिंटेड साड़ी को कैसे Reuse कर सकते हो। अगर आपके पास पुरानी पड़ी हुई शिफॉन, सिल्क या कोई भी मटेरियल की साड़ी पड़ी हुई है प्रिंटेड में, तो आप कैसे यूज़ कर सकते हो। और प्रिंट इन दिनों बहुत ज़्यादा फैशन में है, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। तो अगर आप एक्सपेंसिव कपड़ों में खर्च नहीं कर पा रहे हो तो आप घर पे पड़ी पुरानी प्रिंटेड साड़ी को कैसे Reuse कर सकते हो, उसका आइडिया मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी। पहला आइडिया है कि आप प्रिंटेड साड़ी को कैसे Reuse कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई फ्लोरल प्रिंट की साड़ी पड़ी हुई है तो फ्लोरल प्रिंट की साड़ियों में आप बहुत ही ईजिली कोई भी मैक्सी गाउन या फिर anarkali सूट निकलवा सकते हो। बट मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप प्रिंटेड साड़ियों से मैक्सी या anarkali सूट निकलवाते हो तो आप जो सूट है उसका घेरा थोड़ा आप कम निकलवाओ। आप ट्राई करो कि एक साड़ी में से उसका पैंट, उसका बॉटम वेयर भी निकल जाए और अपर वेयर भी निकल जाए। अगर आप उसकी जो घेर है आप ज़्यादा रखना चाहते हो तो आप ट्राई करो कि एटलीस्ट दुपट्टा एक पतला सा आप उससे निकाल पाओ, क्योंकि इस तरह का जो मिक्स एंड मैच है इन दिनों बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। और जब भी आप गाउन बनवाओ तो आप अपने नी की लेंथ से थोड़ा सा ज़्यादा रखो ताकि आपका जो भी आप पैंट सिलवाते हो, बॉटम वेयर सिलवाते हो, वो विजिबल हो। ये आपको बहुत ही एक फेमिनिन लुक देगा। एक सिंपल सी साड़ी में ये छोटे छोटे ट्विस्ट एंड टर्न्स आपके कपड़ों में एक बहुत ही अच्छा इल्यूमिनेशन क्रिएट करता है और आपके कपड़े बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव लगते हैं। फ्लोरल प्रिंट से स्कर्ट्स भी बनवा सकते हो। आजकल फ्लोरल प्रिंट के स्कर्ट बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो आप स्कर्ट और anarkali कुर्ता इससे ईजिली बनवा सकते हो। सी, ऐसे कोई भी चीज़ का रेस्ट्रिक्शंस नहीं होता कि आपने इस प्रिंट से यही बनवाना है। वो टोटली आपके ऊपर है कि आपने कोई डिज़ाइन देखी और आपको पसंद आ गया, आपको वो बनाना है। बट अगर आप ट्रेंड को ध्यान में रखोगे तो अभी स्कर्ट्स, फ्लोरल प्रिंट के स्कर्ट्स और जो anarkali के जो सेट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो आप उसको वैसे भी यूज़ कर सकते हो। जो सेकंड आइडिया है, बहुत सारे वुमेन्स की कबर्ड में जो बांधनी साड़ीज़ है वो होती ही होती है। तो अगर कोई बांधनी साड़ी आपके पास इसी तरह पड़ी हुई है या आप उसे पहन पहन के बोर हो गए हो तो सेकंड Reuse आइडिया है, आप उससे कोई भी एक स्कर्ट बनवा लो, जैसा मैंने यहाँ पे बनवाया है। ये मैंने अपने साड़ी Reuse प्रोजेक्ट में भी दिखाया था। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा तो मैं आई बटन में दे दूंगी, आप चाहे तो चेकआउट कर लेना। सो इस तरह का ये देखो, ये बहुत ही आपको एक एथनिक लुक देता है। तो इस तरह का भी आप स्कर्ट बनवा सकते हो अपनी बांधनी साड़ी से और नीचे आप बॉर्डर लगा सकते हो।
तो इस तरह से आप अपनी साड़ियों को कस्टमाइज़ कर सकते हो। अगर आप बॉर्डर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो आप पतली पतली जो बॉर्डर्स आती हैं उसको भी अटैच करके आप 2-3 बॉर्डर लगा सकते हो, उससे भी उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। ये आपके बजट के ऊपर है कि आप एक कपड़े में कितना बजट रख रहे हो और उसे किस तरह से रीडिज़ाइन करना चाहते हो। सो इस तरह का स्कर्ट बांधनी प्रिंट से आप बनवा सकते हो। पुरानी साड़ी से ये स्कर्ट बनवाई और नीचे में जो लेस है उसे लगाया है। ये ओवरऑल लेस मैंने पूरे स्कर्ट में लगाया है एंड साइड में मैंने ये लटकन लगाया जिससे ये बहुत ही हेवी लुक देता है। Because मैंने ये ड्रेस तीज पे पहनने के लिए डिज़ाइन करा था। फेस्टिवल पे जब हम कुछ पहनते हैं तो हम चाहते हैं कि उसमें जो है थोड़ा हैवी वर्क होके रखे, बड़ा का कॉन्सेप्ट भी आप अपना सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपके पास कोई सिफॉन की पतली सी या लहरिया प्रिंट की कोई साड़ी है तो आप फ्रंट स्लिट कुर्ताज जो है उस बहुत अच्छा लगता है। अगर आप लहरिया या फिर सिफॉन के कपड़े से आप उसे बनाते हो, लहरिया प्रिंट या बांधनी प्रिंट जो सिफॉन की मटेरियल्स होती है वो भी बहुत अच्छा लगेगा। जो थर्ड रीयूज आइडिया है कि आप कैसे यूज़ कर सकते हो प्रिंटेड साड़ियों को, थर्ड रीयूज आइडिया भी जो है वो बांधनी या चुन्नी प्रिंट की साड़ियों से ही रिलेटेड है। अगर कोई ऐसी साड़ी है जो बहुत ज़्यादा पुरानी हो गई है, स्टिल उसकी जो चमक है वो बहुत अच्छा है या उसमें जो ग्लॉसीनेस है वो गई नहीं है कपड़े की चमक, मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूँगी अगर आप कोई साड़ी Reuse करते हो तो हमेशा इस चीज़ को अपने माइंड में रखो कि आप उसमें पैसे तभी लगाओ जब आपकी साड़ी अच्छे कंडीशन में हो। Because अगर वो साड़ी अच्छे कंडीशन में नहीं होगी तो उसमें पैसे खर्च करके आप अपनी मनी को वेस्ट मत करिए। अगर उस कपड़े की चमक अच्छी है, बस वो पुरानी साड़ी हो गई है कबर्ड में पड़े पड़े और आपको पहनने का मन नहीं है तो ही आप उसमें इन्वेस्ट करें। तो बांधनी की साड़ी से आप बहुत ही अच्छा एक फ्लोरल लेंथ anarkali बनवा सकते हो, बट थोड़ा ट्विस्ट के साथ, क्योंकि सिंपल anarkali जिसे भी देखो वो आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे या अगर कहीं भी आप निकलते हो तो अगर आप anarkali बनवाते हो तो आप गले का जो पैच वर्क है उसमें कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स करो, मीन्स उसमें जो गले की डिटेलिंग है उसमें थोड़ा सा चेंजेस कर दो, बॉर्डर्स में थोड़ा सा चेंजेस कर दो, अपने स्लीव्स, अभी मटन लेग स्लीव्स बहुत चले हुए, मीन्स पफ बाजू की टाइप की, उस तरह से भी आप इसे Reuse कर सकते हो। जो फोर्थ आइडिया है, अगर आप अपनी सिफॉन साड़ियों को थोड़ा हैवी लुक देना चाहते हो तो ये भी पॉसिबल है। अब आप सोचोगे ये कैसे पॉसिबल है, तो यस, आप अपनी सिंपल 150-200 की साड़ियों को भी पार्टी वेयर में टर्न कर सकते हो। आप इमेज में देखो कि ये जो कपड़े का इंटायर लुक है, बस इसका जो योक पोर्शन है वो थोड़ा हैवी मटेरियल का यहाँ पे दे दिया गया है। मीन्स आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग, अपनी साड़ी के अकॉर्डिंग आप जब योक पोर्शन निकालो तो आप अपनी साड़ी को मार्केट में ले जाके उसे कस्टमाइज करके आप उसके योक पोर्शन के लिए कपड़ा ले सकते हो। अगर आप पार्टी वेयर बनवाना चाहते हो तो आपको हैवी कपड़ा लेना है, और अगर आप सिंपल सोफिस्टिकेटेड रखना चाहते हो तो आप थोड़ा सा सिंपल लो।
तो लेकिन आप, मैं ट्रस्ट करो ये बहुत अच्छा लगेगा। इस तरह का थोड़ा हेवी सा योक निकलवा दो, योक के लिए आप कपड़ा ले लो और इसमें अटैच करवा दो, ये बहुत सुंदर लुक देगा। और नीचे आपने रफल्स की डिटेलिंग डलवानी है, मीन्स टीयर्ड जो होती है एज अ ड्रेस आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो I hope ये आइडियाज़ आप लोगों को अच्छे लग रहे हो। यहाँ पे दोनों इमेज जो मैंने पेस्ट करा, ये दोनों में आप दोनों आइडिया रेफरेंस पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो please like share and comment ज़रूर करिएगा। फिफ्थ आइडिया है, आप अपनी साड़ियों से अगर आप टोटली इंडियन अटायर नहीं बनवाना चाहते हो, मींस आप चाहते हो कि आप थोड़ा इंडो वेस्टर्न लुक उससे क्रिएट करो, तो वो भी पॉसिबल है। कुछ दिन पहले करिश्मा कपूर ने इंस्टाग्राम पे अपनी एक पिक्चर शेयर की थी, उसमें उन्होंने एक पैंट पहन के रखा है और एक कैजुअल सी टॉप जो होती है या फिर ब्लेजर टाइप टॉप है वो पहन के रखा हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छा एक इंडो वेस्टर्न लुक क्रिएट कर रही है। आप देखो, आप इजीली इस तरह का जो ड्रेस है आप अपनी साड़ी से निकलवा सकते हो। बस आपको इसमें लाइनिंग अपनी पैंट में और टॉप में लाइनिंग लगवाने की ज़रूरत है, आपका बस इसमें खर्च जाएगा। इस तरह के आइडियाज़ भी आप यूज़ कर सकते हो। And don't forget to follow me on Instagram. My Instagram handle is Shalu Beauty and Fashion, the link is in the description box. तो जो नेक्स्ट आइडिया है, जो सिक्स्थ आइडिया है कि आप प्रिंटेड साड़ियों को कैसे Reuse कर सकते हो। अगर आपके पास, मैंने अभी आपको बोला कि ये टोटली आपके ऊपर है कि जब आप कपड़े को Reuse करते हो तो आप किस पर्पस से करते हो, मींस आप उसे किसी पार्टी वेयर के रूप में कन्वर्ट करना चाहते हो या फिर कैजुअल कपड़े के रूप में। तो मैं आपको जो आइडिया दे रही हूँ, अगर आप पार्टी वेयर के लिए कोई प्लाजो बनवाना चाहते हो अपनी पुरानी साड़ियों से या फिर सरारा बनवाना चाहते हो तो वो भी ईजिली बनवा सकते हो। बट मैं यहाँ पे आपको बोलूँगी कि आप ट्राई करो कि जब भी आप पार्टी वेयर के लिए बनवाओ तो आप प्लाजो या सरारा जो भी बनवाते हो वो आप सिल्क सैटन या फिर बैंगलोरी सिल्क जो होता है जिसमें थोड़ी रीच, जो देखने में जो फैब्रिक थोड़ा रीच लगे, जो साड़ी थोड़ा रीच लगे, आप वैसे कपड़ों में इन्वेस्ट करो तो वो बहुत अच्छे लगेंगे। सो ये देखो, मैंने एक प्लाजो यहाँ पे, ये ऑनलाइन का है बट मैं आपको आइडिया देने के लिए यहाँ पे दिखा रही हूँ कि ये भी इस तरह की अगर प्रिंटेड साड़ी सिल्क की आपके पास है तो आप बहुत ही इजीली इस तरह का कोई भी प्लाजो आप निकलवा सकते हो अपनी साड़ी में से। तो इस तरह का आइडिया भी आप यूज़ कर सकते हो। प्लाजो बनवाना है तो प्लाजो बनवाओ, अदरवाइज आपने सरारा बनवाना है तो आप सरारा बनवाओ।
जो नेक्स्ट आइडिया है, मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ सारी वो आइडियाज़ शेयर करने की कोशिश करी जो प्रैक्टिकल हो, जो आप बना पाओगे। मैं उसी तरह के आइडियाज़ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जो नेक्स्ट आइडिया है, आपकी बेटी है, कॉलेज जाती है, स्कूल जाती है और उनके लिए आप चाहते हो कि आप कुछ अच्छा सा बनवाओ, तो आप प्रिंटेड साड़ी से आप एक जंप सूट भी सिलवा सकते हो, वो भी बहुत स्मार्ट शेक लुक देगा आपको। और आप जब भी जंप सूट बनवाओ तो आप ट्राई करो कि आप उसमें बेल्ट की डिटेलिंग डलवाने के लिए आप छोटे छोटे लूप्स उसमें डलवाओ और उसी फैब्रिक का आपने एक बेल्ट क्रिएट करना है और उसमें टाई अप कर देना। ये एक टोटली आपको बहुत ही अच्छा लुक देगा और आपकी प्रिंटेड साड़ियाँ बहुत अच्छी जगह यूटिलाइज होगी। And don't forget to subscribe my channel and share my videos with your friends and families. मेरी मेहनत के लिए आप मेरी वीडियो को एक लाइक तो कर ही सकते हो। सो जो नेक्स्ट आइडिया है कि आप अपनी साड़ियों से आप एक जैकेट निकलवा सकते हो। मींस आप क्रॉप टॉप बनवा लो, 5 metre enough, 5 and 5.5 metre enough होती है। जो आइडिया मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, आप कोई भी प्लाजो, सिंपल प्लाजो पैंट बनवा लो या स्ट्रेट पैंट बनवा लो, उसके साथ आपने क्रॉप टॉप बनवाना है और आपने उसी फैब्रिक का एक जैकेट निकलवाना है। Don't forget, अगर आप ये इम्प्लीमेंट करते हो ये आइडिया, तो बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि साड़ी की जो प्रिंट है वो आपने बहुत ज़्यादा बोल्ड प्रिंट से ये नहीं बनाना। अगर आपकी हाइट कम है तो प्लीज़, अगर छोटे प्रिंट्स वाली साड़ियाँ हैं, डिजिटल प्रिंट वाली साड़ियाँ हैं, तभी ये आइडिया आप अपनाओ। और अगर आप इसे पार्टी वेयर लुक देना चाहते हो तो बस जैकेट्स पे आपने लेस की डिटेलिंग ऐड करवा देनी है। तो इस वे में भी आप अपनी प्रिंटेड साड़ियों को बहुत ईजिली आप यूज़ कर सकते हो। लास्ट यूज़ आइडिया है, आप फ्रंट स्लिट की जो कुर्तीज़ होती है, बिल्कुल भी घेरे वाली कुर्तीज़, आप उस तरह का भी आइडिया आप अपना सकते हो, वो भी बहुत अच्छी लगती है। और ये आप किसी भी फैब्रिक से बनवा सकते हो, चाहे वो कॉटन की साड़ी हो अगर वो अच्छे कंडीशन में हो, या फिर शिफॉन की साड़ीज़ हो। और इसमें आपको दो बेनिफिट होंगे अगर आप इस तरह की कुर्ताज अपने साड़ी से आप निकलवाते हो, क्योंकि इसमें जो लाइनिंग लगेगी आपकी वो बस योक पोर्शन में लगेगी और जो भी प्लीट्स डलती है उसमें आपने कोई लाइनिंग नहीं लगवानी है, because वो पोर्शन आप जितना ज़्यादा ट्रांसपेरेंट रखोगे वो उतना ही अच्छा लगेगा। So that's it for today's video. I hope this video is helpful for you और आपको थोड़ा सा आइडिया मिला हो, हेल्प मिला हो कि आप अपनी पुरानी प्रिंटेड साड़ियों को कैसे Reuse कर सकते हैं। तो अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए या फिर इंस्टाग्राम पे डीएम करिए, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और अगर आपको पर्टिकुलर किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो let me know in the comment section. तो नेक्स्ट वीडियो में किसी बहुत ही अच्छे कंटेंट के साथ, till then be healthy, be happy, take care and bye bye.